नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी दर्शकों का मेरे प्रोग्राम में और बात करूंगी भारतीय जनता पार्टी के सबसे दिग्गज और वरिष्ठ नेता, जिन्हें लौह पुरुष की भी संज्ञा दी जाती है, लाल कृष्ण आडवाणी जी की। जी हाँ, लाल कृष्ण आडवाणी जी अब कहीं ना कहीं पार्टी में साइडलाइन हो गए हैं, मार्गदर्शक मंडल में वो भूमिका निभा रहे हैं और जिस तरह से उन्हें गांधीनगर से इस बार टिकट नहीं दिया गया, ये जो ये उनकी सीट रही है, या इस सीट से वो लगातार सांसद भी रहे हैं, लेकिन इस बार बीजेपी ने अमित शाह को टिकट दिया, जो कि अब सफलता हासिल करके लोकसभा का हिस्सा बन चुके हैं। और फिलहाल आडवाणी जी अब सिर्फ और सिर्फ एक वरिष्ठ नेता के तौर पर बीजेपी के लिए मार्गदर्शक नेता के तौर पर भूमिका निभा रहे हैं। लेकिन आडवाणी जी की, आडवाणी जी ने बीजेपी के लिए जितना खून पसीना बहाया है वो किसी से छुपा नहीं है। और शायद ये बात इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि जब दो हज़ार बीती तेईस मई को जब लोकसभा चुनावी नतीजे सामने आए थे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आडवाणी जी के फिर से पैर छूते हुए नजर आए थे और उन्होंने कहा था कि आज जो भी भाजपा है वो सिर्फ और सिर्फ पुराने नेताओं की वजह से है, आडवाणी जी की वजह से है, जिन्होंने पार्टी के लिए बहुत काम किया। अब आडवाणी जी भले ही पार्टी में साइडलाइन हो गए हों, आज भी लोग चाहते हैं कि वो कहीं ना कहीं राजनीति में सक्रिय रहे, लेकिन उनकी उम्र इतनी है, वो बुजुर्ग हो गए हैं, तो शायद अब वो इस तरह से मेहनत नहीं कर सकते जैसे एक युवा कार्यकर्ता या युवा नेता कर सकता है। हालांकि कहते हैं कि हमारे देश में कहते हैं संस्कार और संस्कृति की हमेशा बात होती है, तो बुजुर्गों का साया हमेशा बना रहना चाहिए क्योंकि उनका तजुर्बा हमेशा हमसे ज़्यादा होता है। तो जाहिर सी बात है कि नरेंद्र मोदी से बड़े हैं आडवाणी जी, तो जाहिर सी बात है उन्हें उनके मार्गदर्शक की ज़रूरत है। इसीलिए बीजेपी में एक मार्गदर्शक मंडल बनाया गया जिसमें मुरली मनोहर जोशी और आडवाणी जैसे नेताओं को शामिल किया गया है। फिलहाल आडवाणी जी के बारे में अब खबर आ रही है क्योंकि बहुत दिनों से इनके बारे में कोई खबर नहीं थी। अब कहा जा रहा है कि ये वादियों में पहुँच चुके हैं और अपनी बेटी प्रतिभा आडवाणी के साथ himachal pradesh में हैं और आ-, आगामी अट्ठाईस जून तक ये himachal pradesh में ही रहेंगे, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं। और इसके अलावा वो पहुंचे हैं जहां पर उनका बहुत अच्छा वेलकम भी किया गया है। अ, म-, अ, himachal pradesh में राजधानी shimla पहुंचे जहां पर उनका अच्छा से वेलकम किया गया और आईटीसी होटल में वो ठहरे हुए हैं। इसके अलावा कहा जा रहा है कि आडवाणी परिवार के साथ बहुत बहुत लंबे समय बाद छुट्टियां मनाने पहुंचे shimla और राज्यपाल आचार्य देवव्रत से भी उनकी मुलाकात हुई है। और दिल्ली की जो, दिल्ली में इस वक्त तो बहुत ही गर्मी है, जाहिर सी बात है बारिश तो हो नहीं रही है, तो यहाँ से उनको रिलैक्स, उनको रिलैक्स चाहिए था तो himachal pradesh पहुँच गए हैं जहाँ पर वो क्वीन ऑफ हिल्स का कहीं ना कहीं नज़ारा देखेंगे, वहाँ पे खुद को रिलैक्स करेंगे, खुद को मैं जो उनके उनको जो वहाँ पे शायद वो अपने आप को मेडिटेट कर सकते हैं, उनको जो प्रॉब्लम्स हैं जो, जो भी हो सकता है वहाँ पर कहीं ना कहीं वो खुद को वहाँ पर बेहतर तरीके से अपने आप को रख सकते हैं, या वहाँ पर जो भी चीज़ें हैं दिल्ली से बेहतर माहौल शायद himachal pradesh में है, वादियों में इसीलिए पहुँच गए हैं लाल कृष्ण आडवाणी जी। और जिस तरह से आडवाणी जी फिलहाल जो है सक्रिय राजनीति से दूर हैं और लोकसभा चुनाव में जो ऐतिहासिक जीत के बाद संसदीय दल की बैठक हुई थी वहां पर उन्होंने जो है वहां, वहां पर पीएम मोदी ने उनके पैर छुए थे और पैर छूने का सिलसिला पैर छूने की खबर इसलिए भी चर्चाओं में आ रही है क्योंकि बीते साल आपको अच्छे से याद होगा त्रिपुरा में जब वहाँ पर रैली हो रही थी तो आपने देखा होगा कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आडवाणी जी को दरकिनार कर दिया था। वो खड़े थे हाथ जोड़कर और अभिवादन कर रहे थे, लेकिन वहाँ पर पीएम मोदी ने उनको दरकिनार कर दिया था और वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ था और ऐसे लग रहा था कि शायद पीएम मोदी पर शायद अहम का नशा छा गया है या फिर वो पीएम होने का गुरूर दिखा रहे हैं और उस नेता को दरकिनार कर रहे हैं, उस नेता को जिस नेता की वजह से आज पीएम मोदी पीएम बने हैं। जाहिर सी बात है क्योंकि गोधरा कांड किसी से छुपा नहीं है, क्योंकि गोधरा कांड ही वो कांड है जब अटल अटल जी ने पीएम तत्कालीन मुख्यमंत्री गुजरात के उनके खिलाफ फैसला लेने खिलाफ एक्शन लेने की बात कही थी, तब आडवाणी जी ने ही अटल जी को रोका था कि आप मोदी जी के खिलाफ कोई फैसला मत लीजिए, वो, वो बिल्कुल उनके खिलाफ जो होना होगा वो हो जाएगा, लेकिन उनको रोका था क्योंकि उनका इस्तीफा लेने वाले थे अटल जी, लेकिन आडवाणी जी थे जिन्होंने टोका। लेकिन आज देखिए वही सिला था कि त्रिपुरा में जो वाक्य नजर आया उसके बाद से हर किसी ने पीएम मोदी को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया था, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं अब शायद हालात बदले हैं। आडवाणी जी का टिकट भी कटा, लेकिन आडवाणी जी ने कुछ नहीं बोला। अब आडवाणी जी अमित शाह और पीएम मोदी की काफ़ी तारीफ करते हैं कि उन्होंने बेहतर परफॉर्म किया है और कहीं ना कहीं बीजेपी को आगे लेकर जा रहे हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अब आडवाणी जी भले ही अब उम्रदराज हो गए हैं, लेकिन बुजुर्ग भले ही शरीर से बूढ़े हो गए हों, लेकिन दिमाग उनका हमेशा ही जमा रहता है, क्योंकि उनके पास जो तजुर्बा और अनुभव होता है वो शायद किसी भी, वो शायद हमारे पास नहीं होगा, वो शायद कभी अभी जो बच्चे होंगे उनके पास नहीं होगा, जो कि बुजुर्गों के पास होता है। और शायद इसीलिए बीजेपी में मार्गदर्शन मंडल बनाया गया है जिसमें आडवाणी जी को विशेष तौर पर जगह दी गई है। और वैसे मैं त्रिपुरा का जिक्र कर रही हूँ तो त्रिपुरा में आपको बता दूँ कि रैली नहीं थी वो, मैं माफ़ी चाहूँगी, शपथ ग्रहण हो रहा था और शपथ ग्रहण के दौरान वहां पर लाल कृष्ण आडवाणी जी सहित अमित शाह और बाकी वरिष्ठ नेता पहुंचे थे भाजपा के, और उसी दौरान पीएम मोदी ने आडवाणी जी को वहां पर दरकिनार करने की कोशिश की थी। तो फिलहाल आडवाणी जी फिलहाल अभी क्वीन ऑफ हिल्स का नज़ारा देखने के लिए himachal pradesh में हैं और आगामी 28 जून तक वो वहीं पर रहेंगे। फिलहाल देखते हैं आडवाणी जी के बारे में और क्या खबरें आती हैं और ये भी देखना होगा कि क्या अब वो कुछ और भी बीजेपी को लेकर करते हैं या फिर जो उन्हें मार्गदर्शन मंडल में डाला गया है अब वो सिर्फ और सिर्फ नेताओं का मार्गदर्शन करते हुए नजर आते हैं। नमस्कार।